दोस्तो वेल्कम है आपका इस ब्रैन यू वीडियो में सब लोग कैसे हो मैं फर्स क्लास हूँ दोस्तो आप भी फर्स क्लास होंगे तो दोस्तो बात होने जा रही है दिखाते हूं अभी आपको एक सेगंड इस चीज़ की यह स्टेंप है इसको कहते हैं अपुस्तीले स्टेंप पहले हूँ आप यह करें वीडियो को पाउस कर दो सेरियो सु कह रहा हूं वीडियो को पाउस कर दो आपका जो पर्स सेटिफिकेट है जो कोई भी सेटिफिकेट है ठीक है स्टेडी का जो भी है सेटिफिकेट आपका ल कि ये stamp जो है लगी है के नहीं अगर लगी है तो ठीक है सब कुछ ठीक है अगर नहीं लगी तो फिर ये वीडियो आगे देखो ठीक है ये देखो ये जो stamp है ना दिख रही red, pink yellow, pink and blue color की जो stamp है ना जिसको नहीं पाता मैं उसको बता देता हूँ ये क्या है ये इसको कहते है अपुस्तीले stamp क्यों लगती है ये इस वीडियो मैं आपको बताऊंगा कौन से document पर लगती है ये क्यों आपको ये चाहिए कहां से मिलती है and price बताऊंगा and time कितना लगता है इसमें लगाने की ओक है ये अपुस्तीले stamp एक international stamp है जिसको कहते हैं अपुस्तीले stamp अगर आप वीजा लगा के किसी दूसरी country में जाते हैं worldwide stamp के साथ एक document को original माना जाता है easy यही बात है ठीक है verification जब करते हैं न एक document की उसको original माना जाता है तो worldwide 116 countries यह लिस्ट में है उसमें से अगर किसी country में आप जाते हैं तो आपको यह stamp चाहिए क्यों चाहिए किस कारण आपको यह चाहिए travel कर रहे हैं अब road का जा रहे हैं जैसे मैंने पहले कहा काम कर लेकिन यह जा रहे है work visa study करने जा रहे है उसके लिए visa आप लेते हैं अगर even citizenship आपकी कोई country से लेते हैं उसके लिए यह stamp अपुस्तीले stamp आपको लगवाना पड़ेगा आपके जो document है ठीक है for submit आप करते हैं ना अमबैसी में यह documents कोई भी document जा लिस्ट होती है उसमें से documents जो होते हैं कोई verify करने के लिए government को stamp लगाना पड़ता है तो कौँ से document ऐसे हो सकते हैं देखो education document से होते हैं higher degree मालो अगर आपने bachelor किया है diploma तो उसके पीछे यह diploma होता है उसके पीछे यह stamp लगती है ठीक है फिर सब्गा देता हूँ एक सगिन आदेखो ऐसी होती है यह लगती है तो next birth certificate वहां के लगती है वहां के उपर marriage certificate ले लो passport copies वहां पर लगती है medical certificate अगर आप बनाते हैं लोड बढ़ती है आपको police clearance वहां पर आपको लगानी पड़ेगी अगर आप ऐसी कहेंगी ठीक है कहां से यह stamp आपको मिलेगी अगर आप इंडिया में हैं कोई भी countries में आप हैं और आप रोड जाना चाहते हैं यह आपको मिलेगी by ministry of external affairs जिसको भी कहते हैं में आपको मैं एक वेबसेट दिखाऊंगा और विशल वेबसेट है गवर्मेंट की मैं आपको दिखाऊंगा कौन सी वेबसेट है ठीक है कोई सी city में है यह कहां से मिल सकते हैं आपको यूदेली लेलो एमदाबाद लेलो बोपाल लेलो चनाई चंडिगर कलकत्ता लेलो लखनो मुंबाए और भी cities हैं पूरा मिल नहीं नहीं रिखाए ठीक है तो यह वेबसेट है उस पर दवारा बढ़ लेना आप पूरी लिस्ट आपको वहां मिल जाएगी ठीक है तो प्राइस क्या होगा इसका दोस्तो प्राइस वन थाउजन टू टू थाउजन रूपिस आपको लग सकते हैं डिपेंड करता है आपका कौन सा सेटिफिकेट है तो टाइम कितना लगेगा वहां इसको बनाने में स्टेंप लगने में दोस्तो टाइम टू वीक तक लग सकता है तो वीडियो को एंड में आप देख लेना कि आपके डोकुमेंट जो है उसमें यह स्टेंप है कि नहीं है तो अगर है तो विश्टो अच्छा है अगर नहीं है तो आपको लगानी पड़ेगी अगर आप but आ जाते हैं तो कोई भी कंट्री से होते हैं जो लिस्ट में है 116 जैसे मैंने कहा कि 116 इस लिस्ट में आती है तो वहां पर जाने से पहले आपको यह स्टेम्प लगानी पड़ेगी तो मैं यहां वेबसेट आपको दिखाता हूं कौन सी है एक सेगंड यह देखो पी-ई-सी पी-ई-सी उपर आपको लिंक दिस रहा है पी-ई-सी डालेंगे तो आपको मिल जाएगा वहां पर सभी इन्फोमेशन लिस्ट बगरा है आप देख सेदे कौन कौन सी कंट्रीस है ओके एंड आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो अगर अच्छा लगा है तो लाइक करके जाना ऐसा मुझ जाना तो अब अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना चानल को अगर आपने नहीं किया अभी तक ठीक है मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाब बाई टेक है